हे गाइस, मैं हूं आपका Neighborhood Aditya और आप देख रहे हैं Mobile_Box. तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे airtel के 98 और 251 रुपये के डाटा पैक रिचार्ज के बारे में कि अगर आप इस रिचार्ज को करते हो तो इसमें आपको क्या बेनिफिट मिलेगा और आप इस रिचार्ज को कैसे कर सकते हो। तो अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको मोबाइल की हर एक वीडियो मिल जाएगी। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि आप इस डाटा पैक को रिचार्ज करवाओगे अपने फ़ोन में तब इसमें आपको क्या बेनिफिट मिलेगा। तो गाइस, ये दोनों रिचार्ज एक डाटा पैक रिचार्ज है जिसमें आपको 58 रुपये में 12 GB data मिलता है और 251 रुपये में आपको 50 GB data मिलेगा। और इन दोनों की वैलिडिटी तभी तक होगी जब तक आपकी रिचार्ज की वैलिडिटी रहेगी। यानी कि अगर आपने 84 दिनों का रिचार्ज कराया है तो इन दोनों की वैलिडिटी 84 दिन तक होगी और आपने अगर 28 दिनों का रिचार्ज कराया है तो इन दोनों की वैलिडिटी 28 दिनों तक होगी। तो गाइस, आप इस बात को याद रखिएगा कि इसकी वैलिडिटी आपके मंथली रिचार्ज के साथ ख़त्म हो जाएगी। जब आप इन दोनों में से कोई एक रिचार्ज अपने नंबर पे करवा लेते हो तो आप इसे तभी यूज कर पाओगे जब आपके डेली डाटा का नेट पैक ख़त्म हो जाएगा। यानी कि अगर आपने अपने नंबर पर 1.5 GB data का रिचार्ज करवाया है, अगर वो ख़त्म हो जाता है तभी आप इसे यूज कर पाओगे। ये तो बात हो गया कि आप रिचार्ज करवाओगे अपने फ़ोन में तब इसमें आपको क्या बेनिफिट मिलेगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि इस डाटा पैक को अपने फ़ोन में कैसे रिचार्ज करवा सकते हो। तो इसे आप उसी तरह नॉर्मली रिचार्ज करवा सकते हो जैसे बाकी सभी रिचार्ज अपने फ़ोन में करवाते हो। और आप चाहो तो आप इसे Airtel thanks app या फिर आप इसे किसी और पेमेंट ऐप से कर सकते हो, जैसे कि फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे ऐप से भी आप इसे रिचार्ज कर सकते हो। लेकिन गाइस, अभी प्रेजेंट टाइम की बात करें, जिस टाइम मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, तो कुछ टेक्निकल इशू चल रहा है जिस वजह से ये दोनों डाटा पैक रिचार्ज किसी नंबर पे शो कर रहे हैं और किसी नंबर पे शो नहीं कर रहे हैं। जैसे कि मैं अपने ही नंबर की बात करूं तो मुझे अभी तक कल तक शो कर रहा था कि ये दोनों पैक मेरे नंबर पे अवेलेबल नहीं है। अगर मैं आज की बात करूं, अगर अभी जिस टाइम मैं वीडियो बना रहा हूं उस टाइम की बात करूं तो मुझे दोनों डाटा पैक मेरे नंबर पे भी शो कर रहा है। तो अगर आपके भी नंबर पे अगर शो नहीं कर रहा है तो आप भी 1-2 दिन वेट करिए, आपके भी नंबर पे शो करने लगेगा। तो अगर आपको चेक करना है कि आपके नंबर पे शो कर रहा है कि नहीं, तो इसके लिए आपको Airtel thanks app download करना होगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद जब आप इसे ओपन करोगे तब आप देखोगे आपके सामने आपके मोबाइल का डाटा शो करने लगेगा, वैलिडिटी शो करने लगेगा और आपका अनलिमिटेड कॉलिंग शो करने लगेगा। तो उसके नीचे आप देख सकते हो रिचार्ज लिखा हुआ है, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है।
उसके बाद आपको मोबाइल रिचार्ज पे क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद आप ऊपर देखोगे तो आपका नंबर शो करेगा और नीचे आपको अमाउंट इंटर करने के लिए कहेगा। तो इसमें आप 251 या फिर आप 98 रुपये इंटर करके आप चेक कर सकते हो कि ये दोनों डाटा पैक आपके नंबर पे अवेलेबल हुआ है कि नहीं। जब ये दोनों डाटा पैक अवेलेबल हो जाए तब आप इसे आराम से रिचार्ज कर पाओगे।
फ्रेंड्स, I hope video आपको समझ में आ गया होगा कि 251 रुपये और 98 रुपये का रिचार्ज जब करवाते हो तो इसमें आपको क्या बेनिफिट मिलेगा और आप इसे कैसे रिचार्ज करवा सकते हो। तो फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आप अपना ख्याल रखिएगा, मिलता हूँ आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।